दोस्तों आप पुराना e shram card जो है वो नहीं चलेगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुना है। जिन लोगों ने e shram card को ऑलरेडी बना चुका है इनका e shram card क्या होगा मुझे नहीं पता है, लेकिन जिन लोगों ने अभी तक e shram card को नहीं बना रखा है भाई इनका तो बहुत बहुत खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुना है। दोस्तों आप लोग एक चीज़ देख लीजिए कि मेरा जो बात है ये कितना परसेंट सच है, ये भी आप लाइव देख लीजिए। सबसे पहले तो देखिए कि श्रम एवं रोजगार मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट, ये आप देख लीजिए। इसके जो मतलब है ये आगे आप लोगों को समझ में आएगा और इस वीडियो में तो आप लोगों को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ कि आप लोग किस तरीके से नया e shram card को बना सकते हो। और जैसे ही भाई आप लोग नया e shram card बनाएंगे ना तो तुरंत यानी कि आपको फ़ायदा मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुना है। आप लोग नीचे देख सकते हो कि one stop solution, one stop solution इसका मतलब क्या है और इससे सारा खेल जो है इसके अंदर है। और नीचे आप लोग देख सकते हो कि इसमें क्या-क्या अपडेट हुआ है। सबसे पहले तो देखिए कि रजिस्टर ऑन ई श्रम और नीचे देखिए ऑलरेडी रजिस्टर, आगे देखिए लॉगिन बटन दिया गया है, यानी कि दोस्तों लॉगिन की जगह अपडेट बटन था, लेकिन दोस्तों ये अपडेट होकर यहाँ लॉगिन आ चुका है। सबसे पहले तो दोस्तों आप लोगों को मैं प्रूफ दिखाना चाहूँगा कि ये जो अपडेट है ये आज ही लॉन्च हुआ है और जिनका e shram card पहले से बना हुआ है मुझे तो लगता है कि उनका जो e shram card है ये अपडेट करना होगा। सबसे पहले आप लोग लाइव देख लीजिए। जैसा कि दोस्तों आप लोग को मैं ट्विटर हैंडल पर जाके आप लोग को मैं दिखाना चाहूँगा। आप लोग देखिए कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट और आप लोग ये आप सबसे पहले तो डेट देख लीजिए कि देखिए 21 अक्टूबर 2024, यानी कि दोस्तों आज जो डेट चल रहा है ना उसी डेट में ये लॉन्च हुआ है। और यहाँ आप लोग साफ-साफ देख सकते हो कि देश के असंगठित, आप लोग देख लीजिए कि देश के असंगठित कामगारों के लिए ऑनलाइन e shram one stop solution का लोकार्पण। अब एक ही देखिए, आप एक ही स्थान पर सभी सरकारी योजना का लाभ उठाए, पोर्टल से जुड़े और अपने भविष्य को सुरक्षित बनाए। जी हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुना है। और नीचे आप लोग देखिए कि e shram one stop solution, one stop solution का मतलब क्या है। जब भी आप e shram card जो है ये बनाना शुरू करोगे तभी आपको समझ में आएगा कि वन स्टॉप सॉल्यूशन क्या होता है। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। एक नया e shram card बनवाने के लिए सबसे पहले तो आपको किसी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और टाइप करना है ई श्रम और इसके बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद ये जो पहला लिंक है ई श्रम, इस लिंक पर आपको एक बार क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आप लोग देखिए कि पूरी तरीके से अपडेट हो चुका है। और ये जो वीडियो है दोस्तों वन स्टॉप सॉल्यूशन वाले जो e shram card है पूरे यूट्यूब पर देखने को नहीं मिलेगा, मैं इस बात की खुद गारंटी लेता हूँ। इसके बाद देखिए गो टू मेन पेज और ये जो एरो आइकन है, एरो आइकन पर आपको क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों ये पॉपअप मैसेज जो है कैंसिल करना है।
इसके बाद आपको नीचे स्लाइड करना है। इसके बाद दोस्तों एक नया e shram card बनाने के लिए आपको रजिस्टर ऑन ई श्रम इस लिंक पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से आप लोगों के सामने ओपन होगा। सबसे पहले तो देखिए सेल्फ रजिस्ट्रेशन और नीचे आपको इस बॉक्स पर मोबाइल नंबर फिल करना है। वही मोबाइल नंबर फिल करना है जो मोबाइल नंबर आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है। इसके बाद ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिल करना है। इसके बाद नीचे नो इस नो जो ऑप्शन है ये आपको सिलेक्ट करना है। नीचे आपको नो सिलेक्ट करना है। इसके बाद नीचे आप लोग देख सकते हो कि ये जो सेंड ओटीपी बटन है, सेंड ओटीपी बटन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आधार कार्ड में जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा सिक्स डिजिट का। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैंने ओटीपी फिल किया है। इसके बाद सबमिट बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग सबमिट बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। सबसे पहले तो आपको आधार नंबर फिल करना है। इसके बाद ओटीपी के लिए आपको ओटीपी सेक्शन फिल चूज करना है। इसके बाद ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिल करना है। इसके बाद I agree इस बॉक्स पर टिक मार्क करना है। इसके बाद नीचे सबमिट बटन पर आपको एक बार क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों UIDAI की तरफ से एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो ओटीपी मैंने फिल किया है। इसके बाद ये जो वैलिडेट बटन है, वैलिडेट बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग वैलिडेट बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने एक नया इंटरफेस ओपन होगा। थोड़ा सा नीचे अगर आप लोग स्लाइड करोगे तो आधार कार्ड से कुछ डिटेल्स जो है डिटेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको क्या करना है कि नीचे एक ऑप्शन देखिए continue to enter Aadhaar details, तो इस बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस बटन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद नीचे आपको स्लाइड करना है। सबसे पहले तो मोबाइल नंबर आप देख सकते हो। इसके बाद नीचे आप लोग देख सकते हो कि अगर आपके पास एक से ज़्यादा मोबाइल नंबर है तो इस बॉक्स पर फिल करना है, अदरवाइज ऐसे ब्लैंक छोड़ देना है। इसके बाद अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो आपको फिल करना है, अदरवाइज छोड़ देना है। मैरिटल स्टेटस जो है ये आपको फिलअप करना है। इसके बाद मदर्स नेम और सोशल कैटेगरी ये आपको फिल करना है। जैसा कि दोस्तों मैं सोशल कैटेगरी जो है सबसे पहले तो फिल कर लेता हूँ। इसके बाद आप लोग देख सकते हो S C, S T, O B C और जनरल जो भी है आपको चूज़ कर लेना है। इसके बाद अगर आपको पता है ब्लड ग्रुप क्या है तो आप ब्लड ग्रुप जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद ये जो ऑप्शन है देखिए डिफरेंटली देखिए एबलेड, तो यह हमेशा मतलब क्या करना है कि नो रखना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आप लोग देख सकते हो कि नॉमिनी डिटेल्स, तो नॉमिनी डिटेल्स दोस्तों इसमें जोड़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं जोड़ना चाहते हो तभी भी ये कार्ड आप बना सकते हो, ये मैंडेटरी नहीं है। नॉमिनी का नाम आपको फिल करना है, nominee date of birth fill करना है, जेंडर चूज करना है, रिलेशन विथ एप्लीकेंट यानी कि जिसका कार्ड आप बनाना चाहते हो इसके साथ क्या रिलेशन है। इसके बाद नॉमिनी एड्रेस कंप्लीट फिल करना है। इसके बाद मोबाइल नंबर फिल करना है। सेव एंड कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक करना है।
दोस्तों मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करने के बाद आप देखिए कि father name and husband name, अगर आप फादर्स नेम देना चाहते हो तो आप दे सकते हो, अगर आप हस्बैंड नेम देना चाहते हो तो आपको चूज़ करना है। सेकंड ऑप्शन देखिए हस्बैंड और फर्स्ट ऑप्शन देखिए फादर्स नेम, तो आपके हिसाब से आप चूज़ करना है। जैसे कि मैं हस्बैंड चूज़ कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे आपको इस बॉक्स पर हस्बैंड नेम जो है फिलअप करना है और इसके बाद नीचे ये जो सेव एंड कंटिन्यू बटन है इस बटन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से आप लोग के सामने ओपन होगा। थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद सबसे पहले आपको देखिए कि रेसिडेंटल डिटेल्स जो है यह आपको फिल करना है। सबसे पहले तो आपको स्टेट चूज़ करना है, डिस्ट्रिक्ट आपको चूज़ कर लेना है और स्टेट स्पेसिफिक आईडी जो होता है ना ये एक नॉर्मल बंदा के पास नहीं होता है, तो आप ऐसे ब्लैंक छोड़ देना है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद करंट एड्रेस जो है ये आपको चूज़ करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हो तो आपको रूरल सिलेक्ट करना है, अगर अर्बन से यानी शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हो तो आपको अर्बन चूज़ करना है। इसके बाद एड्रेस लाइन वन इस और एड्रेस लाइन टू ये दोनों बॉक्स में कंप्लीट जो एड्रेस है फिल करना है। इसके बाद फिर से आपको स्टेट चूज़ करना है, डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है, सब डिस्ट्रिक्ट या तहसील आपको चूज़ करना है। इसके बाद नीचे देखिए पिन कोड आपको फिल करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आप लोग देख सकते हो कि एक ऑप्शन है स्टेइंग एट करंट लोकेशन, तो ये जो बॉक्स है इस बॉक्स पर आपको एक बार क्लिक करना है। इतना करता ही दोस्तों आपको वही चूज़ करना है कि मोर देन 25 इयर्स ये आपको चूज़ कर लेना है। इसके बाद देखिए कि परमानेंट एड्रेस, तो परमानेंट एड्रेस आपको फिल करना है। जैसा कि देखिए सेम प्रोसेस है, address line one, address line two और स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और सब डिस्ट्रिक्ट तहसील आपको चूज़ करना है। इसके बाद पिन कोड फिल करना है, सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों इतना करते ही आप लोग के सामने एक नया इंटरफेस दोबारा ओपन होगा। इसके बाद नीचे आप लोग स्लाइड करना है। इसके बाद सबसे पहले तो एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन इस बॉक्स पर आपको एक बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप कितना एजुकेटेड है आप यहीं से चूज़ करना है। इसके बाद चूज़ करने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि नीचे देखिए आप लोग की एजुकेशन सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो अपलोड करना है, अदरवाइज ये छोड़ देना है, ये मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद मंथली इनकम स्लैब जो है इस बॉक्स पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद मंथली आप कितना इनकम करते हो, यानी कि दोस्तों आप देख सकते हो कि इनमें से दोस्तों जो सबसे कम है वही आपको चूज़ कर लेना है। इसके बाद अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है तो आपको अपलोड करना है, अदरवाइज ऐसे छोड़ देना है, ये मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद देखिए सेव एंड कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आप लोग के सामने फिर से एक नया इंटरफेस ओपन होगा। इसके बाद सबसे पहले तो आप लोग देख सकते हो कि ऑक्यूपेशन एंड स्किल, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है। सबसे पहले तो आप लोग देखिए कि are you working any platform, देखिए इसके बाद देखिए mobile app batch service provider like उबेर, ओला, जोमेटो, अगर इस तरह के प्लेटफॉर्म पर आप काम करते हो तो येस करना है, अदरवाइज नो चूज़ करना है। इसके बाद प्राइमरी ऑक्यूपेशन जो है ये आपको इस बॉक्स पर फिल करना है। जैसे कि अगर आप एक फार्मर हो तो आपको कल्टीवेटर चूज़ कर सकते हो, सी यू एल, देखिए कल्टीवेटर क्रॉप, तो ये मैं चूज़ करता हूँ। चूज़ करने के बाद दोस्तों नीचे आप लोग देख सकते हो, अगर आपको नहीं पता है कि आपकी जो काम है ये किस लिस्ट पर आया है तो आप लोग यहाँ देख सकते हो क्लिक here, तो इस बटन पर क्लिक करके जो एन सी ओ कोड है ये आप डाल सकते हो, एक लिस्ट आ जाएगा। इसके बाद थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद आप देख सकते हो working experience in primary occupation in years, इसके लिए इस बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके हिसाब से आप चूज़ करना है कितना एक्सपीरियंस है। इसके बाद देखिए सेकेंडरी जो ऑक्यूपेशन है ये आप ऐसे छोड़ दीजिए, ये मैंडेटरी नहीं है। अगर आपके पास ऑक्यूपेशन सर्टिफिकेट है तो आप अपलोड कर सकते हो, अदरवाइज ये ब्लैंक छोड़ सकते हो। इसके बाद दोस्तों ये जो नीचे बॉक्स है ये बॉक्स जो है आप स्किप कर दीजिए, ये आपके लिए इतना ज़रूरी नहीं है। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना है। इतना करते ही दोस्तों आप लोग के सामने एक नया इंटरफेस फिर से ओपन होगा। इसके बाद नीचे आप लोग देख सकते हो कि सबसे पहले तो आपको बैंक डिटेल्स जो है फिल करना है। बैंक सीडिंग उच्च आधार, यानी कि आधार बैंक अकाउंट में जो भी आधार कार्ड लिंक है वही बैंक अकाउंट नंबर इस बॉक्स पर फिल करना है। कन्फर्म बैंक अकाउंट नंबर इस बॉक्स पर फिल करना है। अकाउंट होल्डर नेम आपको फिल करना है। अगर आपके पास आधार सीडिंग वाला बैंक अकाउंट नहीं है फिर भी आप फिल कर दीजिए और उसके बाद आप आधार सीडेड जो है बैंक जाके ये आप कर सकते हो। इसके बाद देखिए look up for I F S C code, तो इस बॉक्स पर क्लिक करके आप ये जो सर्च बटन है सर्च बटन पर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए बैंक नेम और ब्रांच नेम दोनों आ जाएगा। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पर आपको एक बार क्लिक करना है। दोस्तों इतना करते ही आप लोगों के सामने फिर से एक नया इंटरफेस ओपन होगा। आधार कार्ड में जो भी फोटो है आप यहाँ देख सकते हो डिटेक्ट कर लिया है। इसके बाद नीचे आपको स्लाइड करना है। जितना डिटेल्स है आप सब कुछ यहाँ देख सकते हो, जो आप फिल किया है और जो आधार कार्ड में मौजूद है ये दोनों डिटेल्स यहाँ आप देख सकते हो। इसके बाद नीचे आपको स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ आप लोग देख लीजिए कि ये जो सबमिट बटन है सबमिट बटन पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों सबमिट बटन पर क्लिक करने से पहले आपको और दो काम करना है। ये जो टिक मार्क है, जैसे कि ये जो टिक मार्क है ये आपको करना ही पड़ेगा कि उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट बटन पर क्लिक करते ही दोस्तों आप लोग देख सकते हो thank you for register registering as an organisation worker, your U N number has been sent by S M S, you are registered mobile number. इसके बाद थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद यूएन कार्ड जो है आप देख सकते हो। और उसके बाद दोस्तों देखिए डाउनलोड यूएन कार्ड, तो यही से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों बिल्कुल नया जो e shram card है आप घर बैठे बैठे बना सकते हो।